नमस्कार साथियों, 24 फरवरी 2022 को रूस की सेना ने Ukraine पर हमला किया था। उसके बाद से लेके अब तक 15 महीने हो चुके हैं और ये युद्ध अभी भी जारी है। इस युद्ध में हजारों लाखों लोगों की मौत हो चुकी है। फरवरी 2022 में जब युद्ध की शुरुआत हुई थी तो शुरुआती दिनों में रूस की सेना ने सुमी, हेरसोन, खार्किव जैसे कई बड़े यूक्रेनी शहरों पर कब्जा कर लिया था और Ukraine की राजधानी Kiev की सबर्ब तक रूसी सेना पहुंच गई थी। लेकिन उसके बाद नाटो ने बड़े पैमाने पे Ukraine की सेना को ट्रेनिंग दी और बड़े पैमाने पर सैन्य हथियार मुहैया कराए। उसके बाद धीरे-धीरे Ukraine की सेना ने अपने काउंटर ऑफेंसिव में रूस की सेना को कई शहरों से पीछे कर दिया, जैसे Kiev से पीछे कर दिया, सुमी शहर से भी पीछे कर दिया, खार्किव और हेरसोन शहर को भी दोबारा से Ukraine की सेना ने अपने कब्जे में ले लिया। लेकिन उसके बाद से लगातार युद्ध जारी है। और यदि अभी वर्तमान हालात की बात करें तो पिछले एक महीने में चार बड़े डेवलपमेंट रूस और Ukraine युद्ध में हुए हैं। पहला तो ये कि अप्रैल के आखिरी में Ukraine ने व्लादिमीर Putin को assassinate करने की कोशिश करी। अप्रैल के आखिर में जब रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर Putin मॉस्को के पास रुडेनोव इंडस्ट्रियल पार्क में जा रहे थे वहां का मुआयना करने के लिए, तो Ukraine की सेना ने यूजे ट्वेंटी टू नामक ड्रोन Ukraine से लॉन्च किए और उस ड्रोन के साथ 17 केजी बहुत हाई क्वालिटी का एक्सप्लोजिव भी था। लेकिन जो टारगेट था रुडेनोव इंडस्ट्रियल पार्क, उससे 12 माइल पहले वो ड्रोन क्रैश हो गया। इससे पहले आपने देखा होगा कि किस तरीके से रात के समय में मॉस्को के अंदर क्रेमलिन में, जो क्रेमलिन की जो बिल्डिंगें हैं वहां पे गुंबद के ऊपर रूस की सेना ने इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर के जरिए यूक्रेनी ड्रोनों को मार गिराया था। और उसके बाद रूस की तरफ से सीधा-सीधा बयान आया था कि ये Ukraine द्वारा टेररिज्म किया गया है और Ukraine को इसका मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। उस समय एक्सपर्ट्स ने कहा था कि वो भी एक प्रयास था Ukraine की इंटेलिजेंस एजेंसियों द्वारा रशियन प्रेसिडेंट Putin को assassinate करने का। इसके अलावा एक समझने की बात यह भी है कि कई वेस्टर्न अखबारों ने लिखा कि इस समय व्लादिमीर Putin बहुत केयरफुली और बहुत कड़े सिक्योरिटी दायरे में रह रहे हैं। ब्रिटिश अखबार डेली मेल के अनुसार एक रूसी अधिकारी जो पहले Putin की सिक्योरिटी में होते थे, फेडरल गार्ड सर्विसेज के अंदर थे, ग्लेब कुरालाको, वो डिफेक्ट करके तुर्की में पहुंच गए और उन्होंने डेली मेल अखबार को बताया कि इस समय व्लादिमीर Putin ना तो कहीं के दौरे कर रहे हैं, ना वो मोबाइल फोन यूज करते हैं, ना ही इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं। व्लादिमीर Putin को यह डर है कि कभी उनके फोन को वेस्टर्न एजेंसियां बग ना कर दे, कभी इंटरनेट के माध्यम से उनके फोन में कोई सॉफ्टवेयर ना डाल दिया जाए। तो इसीलिए व्लादिमीर Putin एक स्पेशल कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन बॉक्स लेके अपने साथ चलते हैं और वो किसी भी तरह के मोबाइल फोन या इंटरनेट का इस्तेमाल नहीं करते हैं। उसी अधिकारी ने यह भी बताया कि रूस के अंदर एक जगह से दूसरी जगह पर जाने के लिए व्लादिमीर Putin अपने हवाई जहाज का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, क्योंकि उनको यह डर है कि कभी उनके हवाई जहाज को शूट डाउन ना कर दिया जाए। इसीलिए वो स्पेशल आर्मर्ड ट्रेन को लेके चल रहे हैं। वैसे तो वो ट्रेन बाकी अन्य रशियन ट्रेन्स की तरह ही है, लेकिन वो पूरे तरीके से सिक्योर्ड है, पूरे तरीके से आर्मर्ड ट्रेन है, ताकि उस ट्रेन के ऊपर किसी भी तरह के हमले का कोई असर ना हो। इससे पहले एक इंटरव्यू में व्लादिमीर Putin ने खुद भी बताया था कि उनके पूरे जीवन में उनके ऊपर पांच बार असैसिनेशन करने का प्रयास किया गया। इसीलिए वो अपनी सिक्योरिटी का स्वयं ध्यान रखते हैं और अपनी सिक्योरिटी को स्वयं मैनेज करते हैं ताकि कोई उनको असैसिनेट ना कर पाए। रशियन गवर्नमेंट का सीधा सीधा कहना है कि व्लादिमीर Putin के ऊपर जो ये हमले किए गए हैं, ये सीधे तौर पे पूरे रूस के ऊपर हमला है और इसका मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। दूसरी जो डेवलपमेंट हुई है रूस और Ukraine के युद्ध में, वो ये है कि 224 दिनों तक चली लड़ाई के बाद आखिरकार रूस की private military company Wagner group ने यूक्रेनी शहर Bakhmut पर कब्जा कर लिया है। यह लड़ाई बहुत खतरनाक थी, बहुत मुश्किल लड़ाई थी, इसीलिए Bakhmut की इस लड़ाई को Bakhmut मीट ग्राइंडर बोला गया। लाखों की संख्या में रूस और Ukraine के फौजी वहां पर मारे गए। इस लड़ाई में एक तरफ यूक्रेनी सेना थी तो दूसरी तरफ रूस की private military company Wagner group, जिसके हेड येवगनी प्रिगोजिन है, जिनको व्लादिमीर Putin का काफी करीबी माना जाता है। अगर देखा जाए तो Bakhmut शहर की कोई स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस नहीं है। अमेरिकी जनरल्स भी इस बात को कह चुके हैं कि Bakhmut शहर स्ट्रेटेजिकली ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन रूस और Ukraine ने Bakhmut की इस लड़ाई को अपना प्रेस्टीज इश्यू बना लिया था, इसीलिए दोनों तरफ से टोटल मिला के लाखों लोगों की मृत्यु Bakhmut की लड़ाई में हुई। और अभी जो कुछ फोटोज निकल के आए हैं उनमें Bakhmut शहर पूरे तरीके से तबाह हो चुका है। Bakhmut शहर में एक भी बिल्डिंग सही सलामत नहीं दिख रही है।
Bakhmut के साथ साथ वागनर ग्रुप ने सोलेडार और पोपासना जो आसपास के शहर है Bakhmut के, उनको भी अपने कब्जे में ले लिया। सोलेडार की साल्ट माइंस बहुत मशहूर हैं और वहां पे बहुत बड़ी मात्रा में अभी भी साल्ट मौजूद है। तो सोलेडार की साल्ट माइंस में जो अंडरग्राउंड बंकर्स थे यूक्रेनी सेना के, वो भी रशिया ने, वागनर ग्रुप ने अपने कब्जे में ले लिए हैं। वहां पे बड़ी मात्रा में हथियारों का जखीरा वागनर ग्रुप को मिला है। एसोसिएटेड प्रेस के साथ बात करते हुए वागनर ग्रुप के मालिक येवगनी प्रिगोजिन ने बताया कि इस लड़ाई में उनके लगभग बीस हजार सैनिक मारे गए और दूसरी तरफ Ukraine के पचास हजार से भी अधिक सैनिक मारे गए। समझने की बात यह है कि इस लड़ाई के दौरान येवगनी प्रिगोजिन पर यह भी आरोप लगे कि येवगनी प्रिगोजिन रूस की जेलों में जाके वागनर ग्रुप के लिए रिक्रूटमेंट कर रहे हैं। कई वेस्टर्न अखबारों ने यह लिखा कि प्रिगोजिन ने जो दोषी जेलों में बंद है उनको जाके यह कहा कि अगर वो छह महीने वागनर ग्रुप की तरफ से Bakhmut में लड़ेंगे तो उनकी बाकी की सजा माफ करा दी जाएगी और उनको रिहा करा दिया जाएगा। कुछ वीडियोस भी वायरल हुई थी जिसमें प्रिगोजिन रूस की जेलों में गए थे और वहां जो कन्विक्ट्स जहां जहां दोषी बंद थे उनसे बात करके उनको रिक्रूट कर रहे थे। Bakhmut की लड़ाई के दौरान येवगनी प्रिगोजिन और रशियन डिफेंस मिनिस्टर शोइगु के बीच में भी कई बार वर्बल टकराव देखने को मिला। प्रिगोजिन ने आरोप लगाया कि रशियन डिफेंस मिनिस्ट्री जानबूझ के वागनर ग्रुप को हथियार सप्लाई नहीं कर रही है, जितने हथियार वागनर ग्रुप को चाहिए उसका मात्र बीस परसेंट हथियार उनको दिया जा रहा है। तो कई बार उन्होंने यह भी धमकी दी कि अगर उनको पूरी सप्लाई नहीं दी गई तो वो बीच में ही इस लड़ाई को छोड़ देंगे। लेकिन आखिरकार बीस मई को वागनर ग्रुप ने Bakhmut शहर को पूरे तरीके से अपने कब्जे में ले लिया और उसके बाद से मई का आखिर आते आते Bakhmut शहर ने वो सभी लोकेशंस रशियन फोर्सेज के हवाले कर दी। और येवगनी प्रिगोजिन का कहना है कि अब अगले एक महीने तक उनका वागनर ग्रुप पूरे तरीके से रिफ्रेश होगा, दोबारा से रीट्रेनिंग करेंगे, रीआर्म्ड होंगे और उसके एक महीने बाद अगली लड़ाई में वो शामिल होंगे। तो Bakhmut शहर को पूरे तरीके से रूस ने अपने कब्जे में ले लिया है और अब रूस का अगला निशाना Bakhmut से जो अगले शहर है चेसिव यार और उसके आसपास का इलाका है। तीसरी जो डेवलपमेंट हुई है वो ये हुई है कि दोनों तरफ से ड्रोन हमले किए जा रहे हैं। अभी दो से तीन दिन पहले Ukraine के drones ने Russia के बेलोग्रोड और उसके अलावा मॉस्को शहर को भी निशाना बनाया।
पंद्रह महीने से चल रहे इस युद्ध में पहली बार हुआ कि Ukraine के drones ने मॉस्को को निशाना बनाया। जो मॉस्को की रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स थी, जहां पे सिविलियन रह रहे थे, उनको टारगेट किया गया। उसमें दो लोग मामूली तौर पे घायल हुए और कोई ज्यादा नुकसान नहीं हुआ। इसके अलावा भी कुछ दिन पहले Ukraine की फोर्सेस ने जो Russia Ukraine के बॉर्डर पे बेलगोरोड शहर स्थित है, वहां पे इंकर्जन किया और पांच से सात किलोमीटर तक Ukraine के सैकड़ों सैनिक अंदर घुस गए थे। लेकिन उसके बाद रशियन सेना ने उनको मुंहतोड़ जवाब देते हुए सभी घुसपैठियों को मार गिराया। अब हो यह रहा है कि रूस ईरान द्वारा सप्लाई किए गए drones, शाहेद drones के माध्यम से Ukraine पर बड़े पैमाने पर हमला कर रहा है। और पहले रशियंस शाहेद drones, जिनको Russia में जैरम टू बोला जा रहा है, उनके माध्यम से बड़ी मात्रा में हमला करता है Russia. उसके बाद Ukraine वेस्ट द्वारा सप्लाइड किए गए एयर डिफेंस सिस्टम्स के माध्यम से उन drones को मार गिरा देते हैं। drones को मार गिराना एडवांस एयर डिफेंस सिस्टम्स के लिए कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन जैसे ही वो drones को मार गिराया जाता है तो रूस को उन एयर डिफेंस सिस्टम्स की रडार्स की लोकेशन का पता लग जाता है और उसके तुरंत बाद रूस hypersonic Kinzhal missile, Iskander missile, Kalibr missiles के जरिए उन एयर डिफेंस सिस्टम्स को निशाना बनाता है। अभी 10 से 12 दिन पहले ऐसे ही एक हमले में Kiev की राजधानी में स्थित Patriot एयर डिफेंस सिस्टम ने पहले तो रशियन drones को मार गिराया, लेकिन उस पूरी कार्रवाई में रूस को Patriot डिफेंस सिस्टम की एग्जैक्ट लोकेशन का पता लग गया और रूस ने Kinzhal hypersonic missile के जरिए अमेरिका द्वारा सप्लाई किए गए पैट्रियोटिक एयर डिफेंस सिस्टम को पूरे तरीके से तबाह कर दिया। तो ये पूरा अभी रूस और Ukraine के बीच में चल रहा है। एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि रूस एक और ड्रोन का इस्तेमाल कर रहा है, जो छोटा ड्रोन है, जिसको लैंसेट ड्रोन लैंसेट ड्रोन बोला जाता है। इसके दो ऑप्शन है, दो इसके विकल्प हैं, एक लैंसेट वन और एक एडवांस जो ड्रोन है वो लैंसेट थ्री। लैंसेट थ्री का बड़े पैमाने पर रूस इस्तेमाल कर रहा है। यह रूस की जाला ग्रुप ने बनाया है। इसमें जो हथियार हैं, जो गोला बारूद है, वो लगभग पांच किलो है। इसकी साठ से सत्तर किलोमीटर तक की इसकी रेंज है और एक घंटे की इसकी ड्यूरेशन है। रूस बहुत सफलतापूर्वक इसका इस्तेमाल कर रहा है और यह लैंसेट ड्रोन Ukraine के लिए एक बड़ा सिरदर्द बन चुका है। फ्रंटलाइन के ऊपर Ukraine जितनी भी आर्टिलरी सिस्टम, जितने भी टैंक, जितने भी एयर डिफेंस सिस्टम, जितने भी रडार सिस्टम डिप्लॉय करता है, रूस लैंसेट drones के माध्यम से उन सभी को एक एक करके तबाह करता जा रहा है। चाहे वो बात हो अमेरिका द्वारा सप्लाई किए गए एम ट्रिपल सेवन होविट्जर्स की, या काउंटर बैटरी रडार्स की, या और जितने भी हथियार हैं एडवांस हथियार, उनको लैंसेट ड्रोन एक एक करके तबाह करता जा रहा है। लैंसेट ड्रोन एक तरीके से कामिकाजे ड्रोन है, यानी ये ड्रोन जब लॉन्च किया जाता है तो सीधा ये दुश्मन की जो उसके जो हथियार होते हैं, चाहे वो टैंक हो चाहे वो एयर डिफेंस सिस्टम हो, सीधा जाके उनके साथ ये भिड़ जाता है, उसके ऊपर डायरेक्ट ये हमला करता है। एक तरीके से आत्मघाती हमला है, आत्मघाती ड्रोन है लैंसेट ड्रोन। तो लैंसेट ड्रोन के कारण सैकड़ों की संख्या में Ukraine के मिलिट्री हार्डवेयर्स को अब तक तबाह किया जा चुका है। जो चौथा पॉइंट है वो ये है कि लगभग पिछले दो तीन महीनों से एक बात की बड़ी चर्चा चल रही है कि वेस्ट ने Ukraine को बड़े पैमाने पे ट्रेन किया है, बड़े पैमाने पे हथियार दिए हैं, बड़े पैमाने पे Ukraine के नए वॉलंटियर्स को ट्रेनिंग दी है और Ukraine एक बहुत बड़ा काउंटर ऑफेंसिव शुरू करने वाला है। लेकिन पिछले दो से ढाई महीनों में यह बार बार काउंटर ऑफेंसिव की बात चल रही है, लेकिन काउंटर ऑफेंसिव शुरू नहीं हो रहा है। उसका सबसे बड़ा कारण एक्सपर्ट्स ये बता रहे हैं कि इस समय Russia ने अपना एयर डिफेंस सिस्टम और अपने ट्रेंचेस और अपने पूरे डिफेंसिव पोजीशंस पूरे तरीके से मजबूत कर ली है और Ukraine को किसी भी तरह से सफलता मिलती नहीं दिख रही है। पिछले वर्ष जब Ukraine ने काउंटर ऑफेंसिव किया था तो उस समय रूस ने अपनी पूरी तैयारी नहीं की थी, इसीलिए Ukraine की सेना ने हेरसोन और खार्किव शहरों को दोबारा से अपने कब्जे में ले लिया था। लेकिन अब रूस पूरे तरीके से तैयारी कर चुका है और जो पिछली बार एडवांस वेपन सिस्टम काफी कारगर साबित हुए थे Ukraine की तरफ से, जो हथियार वेस्टर्न कंट्रीज ने सप्लाई किए थे, अब वो पूरे तरीके से उनका इफेक्ट निल हो चुका है। जैसे हाइमार्स रॉकेट सिस्टम है, पिछली बार हाइमार्स रॉकेट सिस्टम बड़ा कारगर साबित हुआ था और हाइमार्स के माध्यम से पिछले साल सितंबर में हेरसोन और खार्किव काउंटर ऑफेंसिव के दौरान Ukraine की सेना ने Russia के कमांड पोस्ट को, Russia के और जो स्टोरेज फैसिलिटी थी जहां पे उनके हथियार और उनका ऑयल जमा था, उनको निशाना बनाया था। लेकिन अब की बार Russia ने एक लेयर्ड एयर डिफेंस सिस्टम तैयार किया है जिसमें पेंटशीर डिफेंस सिस्टम है, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर डिफेंस सिस्टम है, बुक मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, S three hundred, S three hundred fifty और S four hundred missile defence system है। एक नया सॉफ्टवेयर भी उन्होंने डेवलप किया है जिससे हाइमार्स को पूरे तरीके से इनइफेक्टिव कर दिया गया है और हाइमार्स को Russia की सेना हवा में ही शूट डाउन कर दे रही है और हाइमार्स के रॉकेट लॉन्चर सिस्टम को भी रूस की सेना एक एक करके निशाना बनाती जा रही है। अप्रैल के आखिर में और मई के शुरुआत में Ukraine ने ब्रिटेन द्वारा सप्लाई की गई स्ट्रॉम शैडो क्रूज मिसाइल्स का इफेक्टिवली इस्तेमाल शुरू किया था। लगभग 10 मई के आसपास, एग्जैक्टली 12 मई को स्ट्रॉम शैडो मिसाइल्स के जरिए Ukraine ने लुहांस्क में एक रशियन कमांड पोस्ट को सक्सेसफुली निशाना बनाया था।
स्ट्रॉम शैडो लगभग 250 किलोमीटर रेंज की एक क्रूज मिसाइल है जो इंग्लैंड ने Ukraine को सप्लाई की है और स्पेशली जो Ukraine की एयरफोर्स के S U twenty four fighter jet है उनको स्पेशली उनमें कुछ बदलाव किए गए हैं ताकि वो स्ट्रॉम शैडो मिसाइल को सक्सेसफुली लॉन्च कर सके। लेकिन उसके तुरंत बाद रशियन एयर डिफेंस फोर्सेस ने अपनी टेक्निक में बेहतर तरीके से बदलाव किए और अब वो स्ट्रॉम शैडो मिसाइल्स वो भी इनइफेक्टिव कर दी गई है। और पिछले 15 से 20 दिनों में रूस की डिफेंस मिनिस्ट्री के अनुसार उनकी फोर्सेस ने 25 से 30 स्ट्रॉम शैडो क्रूज मिसाइल्स को हवा में ही शूट डाउन कर दिया है। तो पिछले दो ढाई महीनों से Ukraine के काउंटर ऑफेंसिव की चर्चा तो हो रही है, लेकिन काउंटर ऑफेंसिव कहीं पे शुरू होता नहीं दिख रहा, काउंटर ऑफेंसिव कहीं पे सक्सेसफुल होता नहीं दिख रहा। तो अब देखना यह होगा कि रूस और Ukraine के युद्ध में आगे क्या डेवलपमेंट होती है। आज हमने आपको बिल्कुल सरल भाषा में आपको चार बड़ी डेवलपमेंट बताई जो रूस और Ukraine के युद्ध में हो रही हैं और खासकर पिछले एक महीने में जो जो डेवलपमेंट हुई है। यदि आपको वीडियो अच्छी लगे, वीडियो को शेयर जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। बहुत बहुत धन्यवाद।